प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। Are and C lab की समीक्षा क्वालिटी सर्किल टीम के उद्यमशील प्रयास से SAIL Rourkela Steel Plant के लिए बड़ी बचत अर्जित करने में मदद हासिल। SAIL RSP में स्वच्छता ही सेवा अभियान के उपलक्ष्य में फिट इंडिया फ्रीडम रन 4.0 का आयोजन। और SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के सेक्टर 20 स्थित इस्पात इंग्लिश मीडियम स्कूल में एथिक्स क्लब का शपथ ग्रहण समारोह आयोजित। अब समाचार विस्तार से। Are and C lab की समीक्षा quality circle C Q team की एक उद्यमशील प्रयास ने SAIL Rourkela Steel Plant के लिए भारी बचत अर्जित करने में मदद की है। पीएसआर टीम में शामिल are and C lab के वरिष्ठ तकनीशियन श्री एम माथम डी सहायक रसायनक श्री आर जेना के तकनीशियन Shri G Ojha S O Shri Ankita Das TC और ओटीसी श्री विश्वप्रिय पटनायक ने ब्लास्ट फर्नेस उत्पादकता में वृद्धि परियोजना को सफलतापूर्वक निष्पादित किया, जिससे विभाग के उत्पादन और उत्पादकता को बढ़ाने में मदद मिली। प्रबंधक और एनसी लैब सुश्री खुशबू मिश्रा टीम की सूत्रधार थी। उल्लेखनीय है कि सिंटर प्लांट ब्लास्ट फर्नेस में जाने वाला प्रमुख कच्चा माल है और इसकी गुणवत्ता ब्लास्ट फर्नेस के उत्पादन और उत्पादकता को निर्धारित करती है। सिंटर की मजबूती सिंटर का बहुत महत्वपूर्ण गुणवत्ता पैरामीटर है। ब्लास्ट फर्नेस पाँच लेबोरेटरी में आर मशीन के आईडीआरआई बार बार खराब होने के कारण यह सिंटर की हॉट स्ट्रेंथ का परीक्षण करने में असमर्थ था और इसके परिणाम स्वरूप सिंटर स्ट्रेंथ पर अधूरी जानकारी मिलती थी, जिसके परिणाम स्वरूप सिंटर का गुणवत्ता में उतार चढ़ाव होता था, जिससे बीएफ उत्पादकता कम हो जाती है। समीक्षा क्यूसी ने समस्या के समाधान के लिए चुनौती स्वीकार की। विस्तृत अध्ययन और विचार मंथन के बाद टीम मशीन के खराब होने के मूल कारण आईडीआरआई ने आर उपकरणों और तकनीकों का सी का पता लगाया और क्यों उपयोग करके इस ठीक किया गया। इससे मशीन में बहुत कम खराबी आईआरआई और यह लगातार चालू रही। सिंटर गुणवत्ता की बेहतर जानकारी और सुधारात्मक कार्रवाइयों के साथ अब अच्छी गुणवत्ता वाले सिंटर का उत्पादन किया जा सकता है। इससे ब्लास्ट फर्नेस उत्पादन और उत्पादकता में वृद्धि होने में मदद मिली है और परिणाम स्वरूप लाभप्रदता में सुधार हुआ है।
पूरी परियोजना और संबद्ध विभागों जैसे एलसी ऑक्सीजन प्लांट डिजाइन विभाग, इंस्ट्रूमेंटेशन विभाग और बी विभाग के कर्मचारियों द्वारा इन हाउस इलेक्ट्रिकल एफ की गई थी। SAIL Rourkela Steel Plant में चल रहे स्वच्छता ही सेवा अभियान के उपलक्ष्य में फिट इंडिया फ्रीडम रन चार दशमलव शून्य का आयोजन किया गया। महाप्रबंधक पी एच एच डब्ल्यू और एयरपोर्ट श्री आर के वर्मा ने 26 अक्टूबर 2023 को बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में आयोजित तीन kilometre fit India freedom run को हरी झंडी दिखाई। इस अवसर पर सहायक प्रबंधक क्रीड़ा श्री रघुनंदन पाड़ी और क्रीड़ा विभाग के अन्य अधिकारी उपस्थित थे। राउरकेला और पार्श्वांचल क्षेत्रों के विभिन्न स्कूलों के लगभग 100 छात्रों और खिलाड़ियों ने एकजुटता दौड़ में भाग लिया। SAIL Rourkela Steel Plant RSP के सेक्टर 20 स्थित में Ispat English medium school IEMS में एथिक्स क्लब के लिए एक शपथ ग्रहण समारोह 19 अक्टूबर 2023 को स्कूल परिसर में आयोजित किया गया था। महाप्रबंधक प्रभारी नगर प्रशासन श्री पी के दास समारोह के मुख्य अतिथि थे, जबकि महाप्रबंधक सतर्कता श्री सौमित कुमार सम्मानित अतिथि थे। इस अवसर पर महाप्रबंधक नगर सेवा शिक्षा श्री मनोज अग्रवाल भी उपस्थित थे। अपने संबोधन में श्री पी के दास ने एथिक्स क्लब के प्रत्येक सदस्य से अपने जीवन के हर पहलू में नैतिक मूल्यों को बनाए रखने का आग्रह किया। उन्होंने विद्यार्थियों को एथिक्स क्लब की शपथ भी दिलाई। श्री सौमित कुमार ने छात्रों को समाज के भीतर भ्रष्टाचार से निपटने के लिए एक मजबूत विचार प्रक्रिया बनाने रखने के महत्व के बारे में बताया। श्री अग्रवाल ने एथिक्स क्लब द्वारा निभाई गई महत्वपूर्ण भूमिका और बच्चों पर इसके प्रभाव जोर दिया। गणमान्यों ने पहले से आयोजित भाषण, प्रश्नोत्तरी, निबंध लेखन, ड्राइंग और स्किट प्रतियोगिताओं के विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किए। IEMS सेक्टर 20 की प्रिंसिपल डॉक्टर सुश्रिता दास ने सभा का स्वागत किया और एथिक्स क्लब की गतिविधियों पर एक संक्षिप्त रिपोर्ट प्रस्तुत की। स्कूल के कक्षा 6 के छात्र मोहित पल्लोर ने कार्यक्रम का संचालन किया, जबकि एथिक्स क्लब के एक अन्य सदस्य प्रत्युष पाढ़ी ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया। समारोह में IEMS के लगभग 200 छात्रों और शिक्षकों के साथ सतर्कता विभाग और नगर प्रशासन विभाग के गणमान्यों ने भाग लिया। उल्लेखनीय है कि स्कूल में एथिक्स क्लब का गठन वर्ष 2011 में किया गया था। क्लब का मुख्य उद्देश्य युवा मन में नैतिक और नैतिक मूल्यों को विकसित करना है, जो भारत के जिम्मेदार नागरिकों के निर्माण में काफ़ी मदद करेगा। तब से एथिक्स क्लब के सदस्यों को एथिक्स गार्डन के रखरखाव के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। उनके लिए प्रख्यात हस्तियों के साथ संवाद कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं और मूल्य आधारित शिक्षा कक्षाएं संचालित की जा रही है। आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।